Dear learner, welcome to Learning for All. मैं Sulatan, assistant professor cum course coordinator, special education hearing impairment, Amar Jyoti school and rehabilitation centre, Gwalior, MP. आइए आज हम अधिगम का अर्थ, परिभाषाएँ, विशेषताएँ एवं प्रभावित करने वाले कारक इनके बारे में अध्ययन करेंगे, यानी कि meaning, definitions, characteristics and affecting factors of learning. जानेंगे कि अधिगम क्या है और कौन-कौन से ऐसे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने अधिगम के बारे में अपने विचार व्यक्त किए हैं और कौन-कौन सी ऐसी विशेषताएँ हैं जिनके आधार पर हम कह सकते हैं कि यही अधिगम है और उसे कौन-कौन से प्रभावित करने वाले कारक भी हैं। जैसा कि इमेज से ही प्रतीत हो रहा है कि हमारा जो माइंड है उसमें विभिन्न प्रकार के कैटेगराइज्ड पार्ट्स हैं जिसमें दुनिया की जितने भी तत्व हैं उनको हम समाहित कर सकते हैं। ये देखने में ज़रूर छोटा लगता है, लेकिन सभी क्षेत्रों से संबंधित एक व्यक्ति अपने मस्तिष्क में जानकारी को कलेक्ट कर सकता है, किस तरीके से सीख सकता है और अपने व्यवहार में किस तरह से परिवर्तन लाता है। तो आइए चलते हैं, सीखते हैं हम अधिगम का अर्थ, परिभाषाएँ, विशेषताएँ एवं प्रभावित करने वाले कारक। डियर लर्नर, यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप लाइक करें और अच्छा ना लगे तो डिसलाइक करें, अपना वोट जरूर दें। साथ ही साथ कमेंट करके यह बताएँ कि वीडियो आपको कैसा लगा। साथ ही सब्सक्राइब भी करें और बेल आइकॉन को भी दबाएँ, जिससे आने वाला न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जानते हैं कि अधिगम का अर्थ यानी कि मीनिंग ऑफ लर्निंग। इसमें सबसे पहला है कि अधिगम को शिक्षा मनोविज्ञान का दिल कहा गया है। अधिगम का शिक्षा के क्षेत्र में विशेष स्थान बताया गया है, क्योंकि शिक्षा का सर्वप्रथम उद्देश्य सीखना या अधिगम है। सीखना अपने आप में एक महत्वपूर्ण शब्द है जो शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। हर व्यक्ति किसी न किसी तरह से, किसी न किसी परिस्थिति में, किसी न किसी तरीके से सीखता ही रहता है।
कभी अगर क्वेश्चन आ जाए कि शिक्षा मनोविज्ञान का दिल किसे कहा गया है और उसमें बहुत सारे ऑप्शंस आ सकते हैं, अधिगम, मोटिवेशन, रीइंफोर्समेंट वगैरह वगैरह, तो अधिगम को शिक्षा मनोविज्ञान का दिल कहा गया है, क्योंकि अधिगम हर व्यक्ति करता है जिसमें अपने मस्तिष्क का उपयोग करता है, हर परिस्थिति से सीखता है, जो कि शिक्षा से जुड़ा हुआ है। इसमें शिक्षक, शिक्षार्थी और व्यक्ति का मस्तिष्क, मेंटल प्रोसेस और सिचुएशन, एनवायरनमेंट सब कुछ जुड़ा हुआ है। सामान्य अर्थ में देखते हैं लर्निंग यानी कि अधिगम को व्यवहार में परिवर्तन अगर होता है तो उसे कहा जाता है कि वही अधिगम है, यानी कि व्यवहार में होने वाला परिवर्तन अधिगम कहलाता है। और अधिगम जीवन पर्यंत चलने वाली प्रक्रिया है जो जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती है। उस बीच हमारे जीवन में बहुत सारी घटनाएँ घटती हैं सकारात्मक एवं नकारात्मक रूप से। बच्चा जब गर्भ में रहता है तो वहाँ से केवल उसका स्ट्रक्चर बनता है, बाकी जितनी भी लर्निंग प्रोसेस होती है, जितनी भी लर्निंग एक्टिविटीज होती हैं, वह जन्म के उपरांत ही होती हैं। मनोवैज्ञानिकों ने अधिगम को एक मानसिक प्रक्रिया बताया है कि जब एक बच्चा या व्यक्ति सीखता है तो उसमें अपने मस्तिष्क का प्रयोग करता है, जिसमें ऑब्जर्वेशन, इमेज, इमेजिनेशन और विभिन्न प्रकार की कल्पनाएँ करता है, जिससे जो सामने वाला तथ्य या ऑब्जेक्ट या परिस्थिति होती है उसको अनुकूलित करने की या स्वयं में सीखने की या समायोजित करने की कोशिश करता है। लर्निंग यानी कि जो अधिगम है इसका की पॉइंट है, यानी कि इसका जो की पॉइंट है वो है चेंज, बदलाव या परिवर्तन होता है। यानी कि जब भी लर्निंग होगी तो बदलाव अवश्य होगा। डिपेंड करता है कि बदलाव के लिए परिस्थिति किस तरीके की है, सकारात्मक है या नकारात्मक है। लेकिन यदि अधिगम होगा तो परिवर्तन या बदलाव अवश्य होगा। जैसे यदि हम देखें तो जब एक विद्यार्थी विद्यालय आता है तो विद्यालय में अपना समायोजन नहीं कर पाता, अपने सहपाठियों से मेलजोल नहीं बना पाता और वहाँ के वातावरण में तुरंत नहीं मिल पाता। लेकिन जैसे जैसे वह लोगों से मिलता है, शिक्षकों के हाव भाव और विभिन्न प्रकार के जब उसे ज्ञान मिलते हैं तो उसके व्यवहार में परिवर्तन होना शुरू हो जाता है और अपने आप को वो एडजस्ट करने लगता है।
व्यवहार में परिवर्तन तो बहुत होते हैं, लेकिन हम किसे कहेंगे कि यही अधिगम है? तो हम देखते हैं कि व्यवहार में परिवर्तन, थकान, दवा खाने से या अल्कोहल लेने से या बीमारी आदि से हुए व्यवहार में परिवर्तन को सीखना नहीं कहा जा सकता है। मान लीजिए कि किसी भी तरीके से किसी को बीमारी हो गई, बाद में वह ठीक हो जाएगी, तो उसको हम लर्निंग नहीं कहेंगे। अगर उसके व्यवहार में परिवर्तन हो गया किसी अल्कोहल लेने से या कोई दवा खा लिया या बहुत देर से थकान में है, तो उसको हम लर्निंग नहीं करेंगे। मनोविज्ञान या शिक्षा मनोविज्ञान कहता है कि उन्होंने सीखने से तात्पर्य बताया है कि उन्हीं परिवर्तनों से होता है जिनमें अभ्यास एवं अनुभव के फलस्वरूप स्थायी परिवर्तन होता है। यानी कि जो परमानेंट लर्निंग होती है उसी को कहा जाता है कि यही अधिगम है। और हमारे प्रैक्टिसेस के द्वारा, हमारे एक्सपीरियंसेस के द्वारा जो हमें प्राप्त होता है। जैसे कोई व्यक्ति अगर टाइपिंग सीख लिया, टाइपिंग यानी कि जो हम टाइप करते हैं कंप्यूटर में, यह कुछ समय के लिए स्थायी परिवर्तन है। क्यों? हमेशा के लिए क्यों नहीं है? क्योंकि अभ्यास न करने से वह भूल जाएगा। तो इसलिए कहा गया है कि अभ्यास एवं अनुभव के फलस्वरूप स्थायी परिवर्तन होता है, उसी को हम अधिगम कहते हैं, जो हमेशा बना रहता है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। और अधिगम को समायोजन की प्रक्रिया भी कहा जाता है, क्योंकि जब व्यक्ति लर्निंग हो जाता है, जब व्यक्ति कुछ सीख लेता है, तो अपने आप को किसी न किसी परिस्थिति में समायोजन करने की कोशिश करता है। अपने आप में जो व्यवहारिक परिवर्तन हुआ है उसको एडजस्ट करने की कोशिश करता है। तो ये था हमारा अधिगम का अर्थ। आइए अब हम जानते हैं अधिगम की परिभाषाएँ, यानी कि Definitions ऑफ लर्निंग। बहुत सारे मनोवैज्ञानिक हैं जिन्होंने अपने अपने विचार प्रस्तुत किए हैं कि अधिगम क्या है। एक स्ट्रेंज तथा चैपमैन एक महोदय हैं, 1973 में इन्होंने एक परिभाषा दी थी। इन्होंने कहा कि सीखना एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके द्वारा अनुभूति या अभ्यास के फलस्वरूप व्यवहार में अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन होता है। यानी कि सीखना को इन्होंने प्रक्रिया बताया है, जो बच्चा है किसी न किसी परिस्थिति में रहकर कुछ न कुछ ऑब्जर्व करेगा, देखेगा, इमेजिन करेगा, उसके बारे में कल्पना करेगा, तो वो एक प्रक्रिया मानी जाती है जिसके द्वारा अनुभूति, एक्सपीरियंस लेता है, साथ ही उसका प्रैक्टिसेस भी करता है। और जब उसके द्वारा उसके व्यवहार में परिवर्तन आता है तो उसे ही हम सीखना कहते हैं। एक हर्गेन हान हैं। 1988 में इन्होंने परिभाषा दी है। कहते हैं कि सीखना व्यवहारात्मक अंतःशक्ति में अनुभूति के कारण उत्पन्न होने वाला परिवर्तन है। यानी कि एक ये भी एक्सपीरियंस के द्वारा है, हमारे अंतःशक्ति के द्वारा जो व्यवहार में परिवर्तन होता है। इन्होंने भी बताया कि थकान, बीमारी या औषधि यानी कि दवा खाने आदि से उत्पन्न व्यवहार को अधिगम नहीं कहा जा सकता है। क्रो एंड क्रो के अनुसार ये कहते हैं कि सीखने के अंतर्गत आदतें, ज्ञान एवं व्यवहार को ग्रहण करना शामिल है। यानी कि जब हम किसी परिस्थिति में होते हैं या विद्यालय में होते हैं या घर में होते हैं तो हमारे अंदर बहुत सारी आदतों का विकास हो जाता है। चाहे वो सहयोग की आदत हो, चाहे वो हेल्प करने की आदत हो जिसे हम कहते हैं, या आचार विचार अपने संस्कार हों, किसी का सम्मान करना हो, ये भी अपने आप में एक आदत है जो व्यवहारिक में बदल जाती है। ज्ञान प्राप्त करना हो तो ये सब क्या है, सीखने के अंतर्गत शामिल है। वुडवर्थ कहते हैं कि सीखना विकास की प्रक्रिया है, यानी कि learning is a process of development. अगर जब व्यक्ति सीखेगा तो डेवलपमेंट उसका होना ही होना है। किसी भी क्षेत्र में लर्निंग करेगा तो उसका विकास होना अवश्य है। स्किनर कहते हैं कि व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन की प्रक्रिया ही अधिगम है। यानी कि जब बच्चा शुरुआत में होता है तो वह बेहतर व्यवहार समाज के अनुकूल, दूसरों के अनुकूल नहीं कर पाता है, लेकिन जैसे जैसे वह समाज में रहकर सीखता जाता है, शिक्षा या ज्ञान प्राप्त कर करता जाता है, व्यवहार को सीखता जाता है कि छोटे और बड़ों से किस तरह से करना है, तो वह बढ़ता जाता है, अनुकूलन करता जाता है और समाज के लिए वह एक आधार बन जाता है। आइए अब हम जानते हैं अधिगम की विशेषताएँ, यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ लर्निंग। कौन-कौन सी विशेषताएँ हैं उनको हम जानते हैं। जैसा कि अधिगम लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। ये माना जाता है कि जो लर्निंग है या सीखना है या अधिगम है, बच्चा जैसे ही जन्म लेता है उसकी अधिगम शुरू हो जाती है और मृत्यु तक चलती रहती है। कुछ न कुछ प्रत्यक्ष एवं अप्रत्यक्ष रूप से बच्चा सीखता रहता है, जिसमें विभिन्न प्रकार के ज्ञान, अनुभव, आदतें, रुचियाँ आदि का विकास होता रहता है। नेक्स्ट है, अधिगम अनुकूलन की प्रक्रिया है।
अधिगम का अनुकूलन में विशेष योगदान होता है। जो जन्म के बाद कुछ देर तक बच्चा दूसरों पर निर्भर रहता है। बदलती हुई परिस्थितियों के अनुसार उसे ढलना पड़ता है। वह वातावरण के साथ अधिगम के आधार पर ही अनुकूलन करता है। कुछ दिन तक उसे किसी न किसी सहारे की ज़रूरत रहती है। इसके बाद वह खुद एडॉप्टिव हो जाता है, खुद अनुकूलित कर लेता है परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को और फिर सीखता रहता है। नेक्स्ट है कि अधिगम सार्वभौमिक प्रक्रिया है, यानी कि लर्निंग इज़ प्रोसेस, यानी कि यूनिवर्सल प्रोसेस है। सीखना किसी एक मनुष्य या देश का अधिकार नहीं, ये दुनिया के हर एक कोने में रहने वाले व्यक्ति के लिए है, जो मतलब सार्वभौमिक रूप से कहीं भी रहकर किसी भी परिस्थिति में सीख सकता है। अब डिपेंड करता है कि वो कैसे सीखता है। जैसे एक अगर बस है, बस चल रही है और चलते चलते एक व्यक्ति बस पर चढ़ रहा है और चढ़ते हुए गिर गया और उसकी डेथ हो गई, तो दूसरा खड़ा व्यक्ति उसने क्या अधिगम किया, क्या सीखा उस परिस्थिति से कि चलती हुई बस में नहीं चढ़ना चाहिए। यानी कि किसी भी परिस्थिति से सीखा जा सकता है, चाहे वो औपचारिक हो, चाहे वो अनौपचारिक हो, चाहे वो निरौपचारिक हो। नेक्स्ट है अधिगम व्यवहार में परिवर्तन है। सीखना किसी भी तरह का हो, उसके व्यवहार में परिवर्तन होना ही होना है। यह सकारात्मक या नकारात्मक किसी रूप में हो सकता है। किसी भी जिस तरीके की परिस्थिति होगी उसी तरीके का व्यवहार व्यक्ति में डेवलप हो जाएगा। नेक्स्ट है अधिगम उद्देश्यपूर्ण एवं लक्ष्य केंद्रित होता है। अगर हमारे पास कोई उद्देश्य नहीं है तो हमारे अधिगम का प्रभाव परिणाम के रूप में दिखाई नहीं देगा। जैसे जैसे विद्यार्थी सीखता है वैसे वैसे वह अपने लक्ष्य की ओर बढ़ता जाता है। जब वह परिस्थितियों में देखता है कि अन्य लोग सीखते हैं और अपना व्यवहार किस तरीके से समाज के प्रति प्रदर्शित करते हैं, तो उसी तरह दूसरा भी बच्चा या व्यक्ति वो भी उसी तरीके से सीखता है और अपने उद्देश्यों की पूर्ति करने की कोशिश करता है। नेक्स्ट है अधिगम पुराने और नए अनुभवों का योग है। बिल्कुल, ये जैसे कि हमारे जो पुराने अनुभव हैं, मान लीजिए कि हमने बचपन में जो छोटा बच्चा होता है अगर उसने बिल्ली देख ली, तो अगर उसी तरह की अगर कुत्ता भी देख लिया उसने तो शुरुआत में यही कहेगा कि वो बिल्ली है। लेकिन जैसे जैसे वो उसके अंदर नए अनुभव जुड़ते जाते हैं, उसकी आवाज में, उसके आकार में, उसके गुणों में, जब ये अंतर पता कर लेता है तो वो दोनों जो अनुभव होते हैं उनका योग हो जाता है और वो फिर समझने लगता है कि वास्तव में किसी की विशेषताएँ क्या होती हैं।
अधिगम शिक्षण, अधिगम उद्देश्य को प्राप्त करने में सहायक, यानी कि जो अधिगम है, शिक्षण अधिगम उद्देश्य को प्राप्त करने में सहायक होता है। शिक्षण अधिगम उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए अधिगम का सहारा लेना पड़ता है। इस साधन के द्वारा ही प्रभावशाली ज्ञान, सूझबूझ, रुचियाँ, दृष्टिकोण विकसित होता है। जब तक व्यक्ति अधिगम नहीं करेगा, सीखेगा नहीं, तब तक शिक्षा के जो उद्देश्य हैं उन्हें प्राप्त नहीं कर सकता। इसीलिए शिक्षक बेहतर तरीके से सिखाने की कोशिश करता है। विद्यार्थियों के उचित व्यवहार में जो परिवर्तन होता है उचित तरीके से लाने की कोशिश करता है, ताकि वो समाज के अनुरूप बन जाए। नेक्स्ट है अधिगम का स्थानांतरण। किस तरीके से हमारा जो एक ज्ञान होता है दूसरे में स्थानांतरण होता है, किस तरीके से अन्य परिस्थितियों के साथ हम मेल करते हैं, यानी कि एक स्थिति में या किसी एक साधन द्वारा प्राप्त किया गया ज्ञान दूसरी अन्य परिस्थितियों में ज्ञान के प्राप्त के लिए सहायक सिद्ध होता है। हम स्थानांतरण करते हैं। जैसे मान लीजिए कि शुरुआत से हम अपने गाँव में रहे हैं और जब शहर में आते हैं तो बहुत सारी सिचुएशन चेंज हो जाती है, तो हम उसको अडॉप्ट करने की, उसी ज्ञान को दूसरे तक सहायता लेते हैं उससे और उसी में अनुकूल रहने की, समायोजन करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट है अधिगम विवेकपूर्ण है, यानी कि अधिगम कोई तकनीकी क्रिया नहीं है बल्कि विवेकपूर्ण, यानी कि जो हमारा मस्तिष्क होता है, दिमाग होता है, बुद्धि होती है, जब हम अधिगम करते हैं तो इसका प्रयोग होना आवश्यक होता है। नेक्स्ट है कि अधिगम जीवन की मूलभूत प्रक्रिया है, यानी अधिगम के बिना जीवन सफलतापूर्वक जीना और इसकी प्रगति होना संभव बिल्कुल है। यानी कि अधिगम के बिना क्या संभव है, इसलिए इसको मूलभूत प्रक्रिया माना जाता है कि जब तक अधिगम नहीं होगा, यानी हम किसी चीज के बारे में जानेंगे नहीं, तब तक हमारा जो जीवन है वो सफलतापूर्वक हम नहीं जी सकते हैं। हमें कोई ना कोई जानकारी, हमारे किसी न किसी व्यवहार में परिवर्तन होना ही होगा। और नेक्स्ट है अधिगम व्यक्ति के सर्वांगीण विकास में सहायक है। जब व्यक्ति अधिगम कर लेता है तो वह संतुलन बैठाता रहता है अपने हर परिस्थिति में और अपने आप को हर परिस्थिति से जोड़ने की कोशिश करता है और अपना जीवन एक विकास की ओर ले जाता है। अधिगम नेक्स्ट है अधिगम सक्रिय तथा सुजात्मक है, यानी कि अधिगम की जो प्रक्रिया में सीखने वाला सदा सक्रिय रहता है। ये जो सुजात्मक लिखा है यहाँ पर सृजनात्मक है, जिससे वह जितने भी परिस्थितियों में जाता है वह अपने आप को सृजनशील तरीके से अनुभव प्राप्त करता है।
नेक्स्ट है अधिगम चेतन और अचेतन अनुभव है, यानी कि जो अनुभव होता है हमारा अधिगम सीखने वाले व्यक्ति के द्वारा जानबूझकर अनजाने में अर्जित किया जा सकता है। कभी-कभी हम लोग अधिगम ऐसे हो जाता है, हमारे व्यवहार में ऐसे परिवर्तन हो जाता है जो अचेतन मन से होता है, जो नहीं होना होता वो भी हो जाता है। और नेक्स्ट है अधिगम विकास की प्रक्रिया है, यानी कि जो वुडवर्थ महोदय कहे थे कि अधिगम विकास की प्रक्रिया है कि अधिगम किसी भी दिशा में हो सकता है, लेकिन समाज में इच्छित दिशा में किया गया अधिगम ही स्वीकृत होता है। यानी कि जब हम अपने परिवर्तन या अपने जो व्यवहारिक परिवर्तन है समाज के अनुकूल लाते हैं या समाज के अनुसार व्यवहार में परिवर्तन करते हैं तो वही स्वीकार्य होता है, जो उचित होता है। और नेक्स्ट है कि अधिगम द्वारा व्यवहार के सभी पक्ष प्रभावित होते हैं, चाहे वो दृष्टिकोण हो, चाहे अपना कौशल हो, ज्ञान हो, व्यक्तिगत शिष्टाचार हो, भय हो, रुचियाँ हो, जैसे जैसे हमारा जिस परिस्थिति में अधिगम होता है उसी तरीके से हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है और हमारे सभी पक्ष उससे प्रभावित होते हैं। आइए अब हम जानते हैं अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक, यानी कि फैक्टर अफेक्टिंग ऑफ लर्निंग। कौन-कौन से ऐसे फैक्टर हैं, कारक है जो प्रभावित करते हैं अधिगम को, जिसमें सबसे पहला है हमारी बुद्धि। बुद्धि भी हर व्यक्ति में अलग-अलग तरीके की होती है। कोई औसत बुद्धि वाला होता है, कोई बहुत इंटेलिजेंस होता है, कोई बहुत ही जड़ बुद्धि वाला होता है, कोई बहुत ही इस तरीके का होता है कि ज़्यादा उच्चतर बुद्धि वाला होता है, कोई मंद बुद्धि वाला होता है। तो ये कारक भी सीखने में प्रभावित करता है। जो ज़्यादा तेज होगा बुद्धि वाला वो जल्दी सीख लेगा, यानी कि लर्निंग कर लेगा, अपने व्यवहार में परिवर्तन कर लेगा। और जो मंद बुद्धि वाला है वो धीरे-धीरे सीखेगा किसी चीज़ को, यानी कि हमारा जो बुद्धि है वो भी प्रभावित करता है हमारे व्यवहार में परिवर्तन को, यानी कि सीखने में। नेक्स्ट है स्वास्थ्य एवं उम्र, यानी कि ये बहुत जरूरी है एक व्यक्ति का स्वस्थ होना, क्योंकि जब तक व्यक्ति शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं होगा तब तक बेहतर तरीके से वो सीख नहीं सकता, मन नहीं लगेगा। उम्र भी बहुत प्रभावित करती है, क्योंकि शुरुआत में जब बच्चा क्रिटिकल एज में या उससे किशोरावस्था तक या बाल्यावस्था में रहता है तो बहुत एक्टिव रहता है सीखने के प्रति। तो लेकिन जैसे जैसे उम्र ढलती जाती है वैसे वैसे सीखने की इच्छा और बहुत सारी जो समायोजन की प्रक्रियाएँ होती हैं वो कम होती चली जाती हैं। तो ये भी सीखने को प्रभावित करती हैं। हमारी अभिक्षमता, अभिक्षमता जो हमारा एप्टीट्यूड होता है, जिसको हम लोग एक विशेष गुण कह सकते हैं, जैसे हमारी कलात्मकता होती है, जो हमारा संगीत, दार्शनिक या वैज्ञानिक अलग तरीके का जो हमारा गुण होता है, एक विशेषता होती है, उसको हम अभिक्षमता कहते हैं।
तो इस तरीके की सीखने की कला भी एक अधिगम को प्रभावित करती है। यदि एक व्यक्ति है जो बहुत ही कलाकार है, जानता है बहुत अच्छे तरीके से, तो उसी क्षेत्र में जानने की कोशिश करता है, तो ये भी अपने आप में एक एप्टीट्यूड होता है जो अधिगम करता है, अपने व्यवहार में परिवर्तन लाता है। सीखने की तत्परता यानी कि रेडीनेस ऑफ लर्निंग, यानी कि जहाँ पर वो सीखता है वहाँ का जो तत्परता है, जो उत्सुकता है, वहाँ क्या उस तरीके की सिचुएशन है या नहीं, वो भी सीखने में प्रभावित करता है। नेक्स्ट है वातावरण। वातावरण दो तरीके का होता है, एक तो हमारा जो घरेलू वातावरण होता है, एक हमारा जो शैक्षणिक वातावरण जो क्लासरूम होता है या स्कूल होता है। तो दोनों हमें सीखने को प्रभावित करते हैं, किस तरीके से हमको वहाँ पर रिइंफोर्समेंट मिल रहा है, मोटिवेशन मिल रहा है, तो बहुत अफेक्ट करते हैं हम सकारात्मक या नकारात्मक रूप से। अगर परिवार में है तो वहाँ के लोगों का जो व्यवहार होता है, वहाँ के लोगों की जो क्रियाएँ एक्टिविटीज होती हैं वो प्रभावित करते हैं। और जो वातावरण हमारा शिक्षा के क्षेत्र में जो हमारा विद्यालय या कक्षा होती है, वहाँ पर शिक्षक किस तरीके से और वहाँ का जो लर्निंग एनवायरनमेंट है किस तरीके से प्रोवाइड किया जाता है, फैसिलिटीज़, ये सारी चीज़ें अधिगम को प्रभावित करती हैं। हमारा दृष्टिकोण बहुत ज़रूरी होता है, एटीट्यूड हमारा, अभिवृत्ति जो नज़रिया होता है वो भी हमारे अधिगम को प्रभावित करता है। कभी-कभी हम सोच लेते हैं कि इसे हम सीख ही नहीं सकते, ये हमसे नहीं होगा, हम इसे नहीं कर पाएंगे, इसलिए हम नकारात्मकता की ओर चले जाते हैं और नहीं सीख पाते हैं, जो प्रभावित करता है। लेकिन अगर ये सोच लिए कि हम इसे कर सकते हैं तो बहुत अच्छे तरीके से सीख भी सकते हैं। नेक्स्ट है सीखने के तरीके, जो हमारा लर्निंग स्टाइल होता है विभिन्न तरीके के होते हैं। कुछ लोग देखकर, कुछ लोग सुनकर, कुछ लोग टच करके, कुछ लोग करके, तो अलग-अलग तरीके से सीखते हैं। डिपेंड करता है कि वहाँ पर कैसी फैसिलिटीज है, वो भी प्रभावित करते हैं। पाठ्य सहगामी जो क्रियाएं होती हैं, यानी जिनको हम लोग कहते हैं कि को करिकुलर एक्टिविटीज। अब को करिकुलर एक्टिविटीज बहुत सारी होती हैं। लोगों को, छात्रों को हम भ्रमण में ले जाते हैं, विभिन्न प्रकार के खेल कूद करवाते हैं, नाटक करवाते हैं, संगीत करवाते हैं, तो इस तरीके से भी बालकों में सर्वांगीण विकास होता है, तो ये भी प्रभावित करते हैं उनके सर्वांगीण विकास में। नेक्स्ट है अभिभावक एवं शिक्षक, ये बहुत एक रोल मॉडल माने जाते हैं एक बच्चे के विकास में। अभिभावक जो शुरुआत से ही अपने बच्चे को एक्सेप्ट करता है पूरी तरीके से कि मेरा बच्चा है, पढ़ लिख सकता है, हर काम कर सकता है, और उसे मोटिवेशन देते हैं कि किस तरीके से वो आगे बढ़े। साथ ही जो शिक्षक होता है, जो एक यूनिवर्सल थिंक रखता है सभी विद्यार्थियों के प्रति, सोचता है, समझता है कि हर बच्चा अपने आप में यूनिक है, बट उन्हें हम किस तरीके से सिखाएं, किस तरीके से मोटिवेट करें, लर्निंग कराएं, तो इनका बहुत बड़ा रोल होता है। मोटिवेशन जो हर परिस्थिति से भी मिल सकता है हमें, नेचर से भी मिल सकता है, अभिभावक एवं शिक्षक से भी मिल सकता है, हमारे सहपाठी होते हैं उनसे भी मिल सकता है।
एक बेहतर शब्दों के द्वारा भी मिल सकता है। डिपेंड करता है कि हम किस परिस्थिति में हैं। पुनर्बलन जो एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा होता है यदि शिक्षण प्रक्रिया चल रही है और एक शिक्षक के अंदर ये रीइंफोर्समेंट देने का बहुत बेहतरीन गुण होता है। डिपेंड करता है वो शाब्दिक और अशाब्दिक रूप से या सकारात्मक या नकारात्मक रूप से पुनर्बलन देता है, जो विद्यार्थियों की अधिगम की प्रवृत्ति को बढ़ाता है और उसको सीखने के लिए एक बहुत ही एक रास्ता दिखा देता है रीइंफोर्समेंट के द्वारा। एक बच्चा सीखने के लिए प्रेरित हो जाता है पूरी तरीके से। इसके अलावा भी और बहुत सारे जो स्ट्रेस, जो चिंताएँ होती हैं, वो भी प्रभावित करती हैं नकारात्मक रूप से। कुछ लोग चिंतित रहते हैं ज़्यादा, तो ये सारे अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक हैं। Thank you so much. ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए, अच्छा ना लगा हो तो डिसलाइक करिए, अपना वोट ज़रूर दीजिए। साथ ही सब्सक्राइब करिए चैनल को यदि आप ना सब्सक्राइब किए हो तो। साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए जिससे आने वाला न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। साथ ही शेयर करिए अपने दोस्तों तक ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि यह वीडियो आपको कैसा लगा, या किसी भी तरीके का कोई सुझाव हो तो आप उसे ज़रूर बताएँ। Thank you so much.